लो दोस्तों जैसी किष्णा गणेश तूर्थी को सिद्धी विनाय के नाम से भी जाना जाता है गणेश तूर्थी को गणेश जन्मोसव के रूब में मनाया जाता है हिंदू पंजांक के अनुसार इस साल गणे सतूर्थी यानी सिधी विनायक 31 सगस्त बुधवार के दिन पढ रहा है या बुधवार के दिन मनाया जाएगा भगवान गनेश बुद्धवार के देता है ऐसे में गनेश चतूर्थी भी बुद्धवार के दिन आ रही है या पढ़ रही है इस दिन गनेश चतूर्थी का वर्ट दखना बिहद सुब माना गया है इस दिन विशे संयोग भी बन रहा है यह संयोग काफी सुब होने वाला है तो आईए जानते हैं सिद्धी बिनाय के सुब मूरत वै पुजा विधी के बारे में तो सबसे पहले जानते हैं सुब मूरत गनेश चतूर्थी तिथी का आरम 30 अगस्त मंगलवार को दोपहर 3 बज़ कर 34 मिनट पर सुरू होगा जबकि भादर पहत सुकल चतूर्थी तिथी का समापन 31 अगस्त बुद्धवार को दोपहर 3 बज़ कर 23 मिनट पर होगा बन रहा है विशे सैयोग इस साल गनेश चतूर्थी पर विशे सैयोग बन रहा है यह सैयोग काफी सुब माना जा रहा है यह योग रवी योग है जो तिस सास्तर के अनुसार ऐसा माना जाता है कि रवी योग सभी एसुब योग के परभाव को नश्च करने के शमता रखता है इस दिन भगवान गनेश की विधी विधान से पूजा वर्त रखने से हर मनो कामना पूरी होगी वे हर कस्ट दूर होँगे ऐसे करें पूजा पाठ हिंदू धर में ऐसी मननेता है कि गनेश तूर्थी के दिन गनेशी की मूर्ती की स्थापना करना बेहद सुब माना जाता है इस दिन कई भगवान की गनेशी की मूर्ती की स्थापना करके 10 दिनों तक इसकी मूर्ती की पूजा करते हैं वहीं अपनी सर्धा के अनुसार कुछ भक एक दिन तीन और साथ दिन तक भगवान गणेश की परतिमा की का सर्धा भाव से पुजार्चना करते हैं इस दिन भगवान गणेश को मोदक या लड़ू का भोग लगाना बेहद सुब माना जाता है इसके अलावा मोती चूर और बेशन के लड़ू भी भगवान गणेश के सबसे पीरिये हैं लड़ू गणेश जी का सबसे पीरिये भोग माना जाता है उमीद करती हूँ कि आपको गणेश तूर्थी के सुब मूरत, विसेश, सयोग और पूजा पाठ के बारे में जानकर अच्छा लगा होगा तो ऐसी और जानकरी के लिए चैनल को सेस्काइब कर लेना, वीडियो को लाइक करना, दोस्तों के साथ सेल करना, मैं तुक बूलना मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई जानकरी के साथ तब तक के लिए धन्यवाद